वालेकुम दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं Aloo Methi Malai Masala। Friends, आपने Aloo Methi बहुत तरीके से बनाई होगी, लेकिन मेरे इस तरीके से बनाई है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी एंड इजी रेसिपी है और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इसको बनाना बताऊँगी आपको। तो चलिए शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करके। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो बड़े बंच Methi के ले लिए थे, जिसको मैंने अच्छे से तोड़कर इसको मैंने धोकर बारीक कट कर लिया है। तो सर्दियों के मौसम में Methi बहुत अच्छी आती है, तो आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के Aloo लेकर इस तरीके से टुकड़ों में कट कर लिया है। आप छोटे टुकड़ों में भी इसको कट कर सकते हैं और उसको मैंने आलूओं को धोकर पानी में डाल लिया है कट कर कर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तीन चम्मच तेल गर्म कर लिया है और आठ से दस sabit kali mirch ले ली है मैंने यहाँ पर। दो laong, दो छोटी ilaichi ली है और एक चम्मच zeera डाल लिया है इसमें और दो tej patta डाल लिया है। और zeera को हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। यहाँ पर zeera अच्छे से फ्राई हो गया है फ्रेंड्स यहाँ पर। अब इसमें मैंने एक बड़ी प्याज को बारीक चॉप कर लिया है इस तरीके से। तो ये प्याज हम इसमें डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पर एक मिनट के लिए हमें प्याज को फ्राई कर लेना है, इसका कलर चेंज बिल्कुल भी नहीं करना है हमें यहाँ पर। तो एक मिनट फ्राई करने के बाद तो देखिए मैंने यहाँ पर इसमें डाल लिया है दो Hari mirch बारीक कट कर कर डाल लिया है फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने। अब इसमें एक बड़ा चम्मच adrak Lassen का पेस्ट डाल लेंगे और इसको हम दो मिनट के लिए प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे adrak Lassen का कच्चापन जाने तक है। हमें प्याज का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है फ्रेंड्स यहाँ पर, हमें प्याज सॉफ्ट हो जानी चाहिए तब तक ही हमें इसको फ्राई करना है। तो देखिए यहाँ पर दो मिनट के लिए हमने adrak Lassen और प्याज को फ्राई कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के tamatar लेकर इसको मैंने मोटा मोटा सा ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाया है। इसमें tamatar के जो चंक्स होते हैं वो दिख रहे हैं, तो इसी इसके लिए मैंने इसको अच्छे से मोटा मोटा सा पीस लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका कच्चापन जाने तक हमें इसको, इसका पानी सूखने तक tamatar का हमें इसको पका लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसको मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक के लिए पका लिया था। यहाँ पर tamatar का सारा पानी सूख गया है। तो अब इसमें मैंने आधा चम्मच haldi डाल लिया है। Haldi डालने के बाद अब हम इसमें जो हमने आलूओं को कट कर कर पानी में रख लिया था वो हमने सारे Aloo इसमें डाल लेना है। तो फ्रेंड्स आप आलूओं को कट कर कर पानी में डाल लीजिए तो ये काले नहीं पड़ेंगे। तो देखिए सारे आलूओं को हमने इसमें अच्छे से डाल लेना है। तो सारे Aloo अच्छे से डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम आलूओं को हम फ्राई कर रहे हैं। तो Aloo हमारे इस तरीके से फ्राई कर कर हम Aloo Methi Masala में बनाएँगे फ्राई कर कर, तो बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी फ्रेंड्स। और Aloo Methi Masala बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा इस तरीके से फ्राई करने से आलूओं को। तो यहाँ पर आलूओं को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको ढक लेंगे हम। ढककर इसको पाँच से छः मिनट के लिए मैं मीडियम फ्लेम पर बीच बीच में मिक्स करते हुए फ्राई कर लेंगे आलूओं को। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसको पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे Aloo अच्छे से फ्राई हो गए हैं और ये fifty to sixty percent fry भी होकर गल चुके हैं। तो देखिए यहाँ पर थोड़ी सी कसर बाकी है, तो हम आगे जब हम इसमें मसाला बनाएँगे तो ये अच्छे से पूरी तरीके से गल जाएँगे। तो देखिए अब इस समय यहाँ पर डाल लेंगे हम एक चम्मच, मैं यहाँ पर डाल रही हूँ dhania powder। अब इसमें डाल लेंगे हम एक चम्मच कश्मीरी Lal mirch जो कलर के लिए है।
अब इसमें डाल लेंगे हम आधी छोटी चम्मच यहाँ पर garam masala डाल लेंगे। और इसमें डाल लेंगे हम एक चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मिर्चें अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। और एक चम्मच यहाँ पर नमक डाल लेंगे। तो नमक भी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए आप। तो यहाँ पर सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू के साथ। कुछ सेकंड्स के लिए जब तक हमारे मसाले आलू में अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए, तब तक हमें इसको मिक्स करना है। कुछ सेकंड्स के लिए ही हमें इसको मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए, आलूओं में सारे मसाले यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मिक्स होने के बाद यहाँ पर जो हमने Methi ले ली थी, जिसको हमने अच्छे से धोकर रख लिया था बॉल में, वो सारी Methi हमें इसमें डाल लेना है। तो ये Aloo Methi Masala को आप ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। Aloo Methi Malai Masala को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर लीजिए ताकि मैं इसी तरीके से आसान और टेस्टी रेसिपी आपके साथ शेयर कर सकूँ फ्रेंड्स। तो देखिए, सारी Methi हमने यहाँ पर अच्छे से इसमें डाल ली है। अब इसको हम अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, इस Sardi Ke Mausam में Methi बहुत ही अच्छी आएगी फ्रेंड्स ये। तो ये रेसिपी आप एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे इस तरीके से। तो देखिए, सारी Methi डालने के बाद यहाँ पर इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो देखिए, मिक्स करने के बाद इस, अब इसको मैं ढक दूँगी। ढककर मैं इसको मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए Methi को पका लूँगी। हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है। अगर हम इसको ज़्यादा पकाएँगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, काला, काली पड़ जाएगी Methi. तो मैंने इसको सिर्फ दो मिनट के लिए ही आलू के साथ इसको फ्राई कर लिया है Methi को यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा कलर इसका दिख रहा है। तो यहाँ पर इसको हम एक बार मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आधा कप यहाँ पर मैंने fresh cream ले ली है। तो तकरीबन ये चार बड़े चम्मच fresh cream है। आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं, घर की जो मलाई आती है आप उसको ले लीजिए और अच्छे से फेंट कर इसमें मलाई डाल लीजिए। तो यहाँ पर सारी fresh cream हमने अच्छे से डाल ली है, आधा कप ले ली थी मैंने यहाँ पर। और इसको fresh cream डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब जिस कटोरी में मैंने यहाँ पर क्रीम ली थी उसी में मैंने आधा कप से भी कम थोड़ा सा पानी डाल लिया है। तो देखिए, पानी डालने के बाद भी मैं इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। और थोड़ा सा दो चम्मच जितना पानी डालूँगी इसमें, मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था। तो हम इसको मसाला बनाने के लिए ये पानी डाल रहे हैं फ्रेंड्स। आप बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है हमें। तो देखिए, अब इसको ढक दूँगी मैं और इसको यहाँ पर मैंने सात से आठ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर मैंने यहाँ पर इसको पका लिया है ढककर। यहाँ पर आलू हमारे अच्छे से कम्प्लीटली गल गए हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा दिख रहा है दिखने में ही आपको देख सकते हैं Aloo Methi Malai Masala का कलर और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी हो गया है। यहाँ पर अच्छे से पूरी रेसिपी हमारी बन गई है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मैंने जो हरी मिर्ची लाल हो जाती है उसको मैंने यहाँ पर दो लेकर बीच में से कट कर लिया इस तरीके से। तो ये डाल लूँगी और फ्लेम बिल्कुल लो कर लेंगे यहाँ पर। लो फ्लेम पर मैं इसको दो मिनट के लिए दम पे रख दूँगी। तो देखो, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं। यहाँ पर हमारा Aloo Methi Malai Masala बनकर रेडी है फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स यहाँ पर। अब इसका फ्लेम को हम यहाँ पर बंद कर लेंगे। अब मैं आपको इसको सर्व कर कर बताती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको गैस से निकाल लिया है और यहाँ पर हमारा Aloo Methi Malai Masala बनकर रेडी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और आपने देखा कि इसको बनाना कितना आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनती है फ्रेंड्स। इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। आप इसको रोटी, पराठा, चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए। बहुत ही जल्द मैं आपके साथ इसी तरह की आसान और टेस्टी रेसिपी शेयर करूँगी। तब तक के लिए।